हेलो गाइस, स्वागत है आपका Citizen Z चैनल पर। और आज आप देखने वाले हो 1997 में आई cult classic horror movie the night flyer का ब्रेकडाउन, जिसके डायरेक्टर हैं मार्क पाविया। ये बेस्ड है Stephen King की सेम नाम की शॉर्ट स्टोरी पर जो आई थी 1988 में। मूवी काफी अंडररेटेड है, ज्यादातर लोग इसके बारे में नहीं जानते क्योंकि ये ईजिली कहीं पर मिलते नहीं। इसके बारे में जो अनसुने Facts हैं वो मैं आपको बताऊंगा एंड में। तो चलिए अब ज्यादा देर ना करते हुए जल्दी से स्टोरी स्टार्ट करते हैं। मूवी स्टार्ट होती है एक एयरफील्ड में, जहां रात के टाइम पर अचानक से एक प्लेन आकर लैंड कर गया। वहां का ऑपरेटर बक उसे चेक करने पहुंचा तो देखा कि प्लेन पर खून लगा हुआ था। अब इससे पहले कि वो कुछ रिएक्ट कर पाता, पीछे से प्लेन का पायलट आया जो कि एकदम ड्रैकुला के भेस में था और आते ही उसने बक के फेस पर पंजा मार दिया, जिससे काफी गहरे घाव बन गए। पायलट का फेस तो हम नहीं देख पाए, लेकिन उसने बिना कोई देर किए बक को मार डाला। ये था इंट्रो। इसके बाद हम देखते हैं रिचर्ड डीज नाम के रिपोर्टर को, जो कि इनसाइड व्यू नाम की मैगजीन के लिए काम करता है। ये इस मैगजीन का स्टार रिपोर्टर है, लेकिन फिलहाल इसका काम कुछ खास अच्छा नहीं चल रहा। ये मैगजीन फेमस है सारी जेन्युइन स्टोरीज के लिए, जैसे कि एलियंस ने किसी को किडनैप कर लिया, किसी को भूत ने पोसेस कर लिया, वो सब। और जेन्युइन इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये Stephen King का यूनिवर्स है, तो याद रहे यहाँ पर ये सब आम बात है। यहाँ का एडिटर है मॉरिसन और उसने आज ही एक नई लड़की को काम पर रखा है, कैथरीन ब्लेयर। रिचर्ड के लिए उसके पास एक नया केस है, वही किलर पायलट वाला। मॉरिसन उस पायलट का नाम भी जानता है, ड्वाइट रैनफील्ड, और ये भी काफी स्मार्ट नाम है। 1931 वाली ड्रैकुला में रैनफील्ड का रोल किया था ड्वाइट फ्राई ने, तो पायलट ने वहीं से नाम उठा लिया। यानी मूवीज वो जरूर देखता है और वो खुद को एक वैम्पायर समझता है जो रात में किसी एयरफील्ड पर जाकर लोगों को मारने के बाद उनका खून पीकर वापस उड़ जाता है। अब तक वो दो एयरफील्ड्स पर जाकर दो जाने ले चुका है और अभी भी ज्यादा लोग उसके बारे में नहीं जानते, तो मॉरिसन के मुताबिक जनता को ये स्टोरी काफी पसंद आएगी, लेकिन रिचर्ड को ऐसा नहीं लगता। उसने सीधा ही इस केस को रिजेक्ट कर दिया। तब मॉरिसन ने यह केस दे दिया कैथरीन को। फिर जब रिचर्ड अपनी कार लेकर निकला तो कैथरीन ने उसका पीछा किया। उसके पीछे वो एक क्लब में पहुंच गई क्योंकि उसे थोड़ी सलाह चाहिए थी। उसने रिचर्ड से बोला कि मुझे तुम्हारे वाला केस मिला है, तो कोई टिप दो ताकि मैं भी एक अच्छी स्टोरी दे पाऊं। रिचर्ड ने उसे अपना मोटो बताया, never believe what you publish and never publish what you believe, यानी कि झूठ और मसाला बिकता है। और कैथरीन को यह एडवाइस समझ में नहीं आई। उसने बोला कि कुछ ढंग का बता जिससे मेरा काम बने, और ये सुनकर रिचर्ड को गुस्सा आ गया। उसने बोला कि तू चाहे कुछ भी कर ले, तेरा कुछ नहीं होने वाला, इनसाइड व्यू ऐसी जगह है जहां पर ऐसी ऐसी स्टोरीज पर काम करना पड़ता है कि इंसान का दिमाग हिल जाए और एक ना एक दिन ये स्टोरीज दिमाग पर हावी हो जाती हैं। तब वही होता है जो डॉटी के साथ हुआ। डॉटी भी एक रिपोर्टर थी जिसने खुद अपनी जान ले ली थी, वो भी रिसेंटली। उसी की जगह पर कैथरीन को रखा गया है और ये बात इसे अभी पता चली। कैथरीन समझ गई थी कि रिचर्ड कोई मदद नहीं करेगा, इसलिए वो चुपचाप चली गई। इसी बीच वो पायलट एक और जगह पर उतरा जहां पर एक ओल्ड कपल रहता था। पहले उसने घर में जाकर हस्बैंड को मारा, जिस बीच वाइफ आराम से बाहर बैठकर वेट करती रही। और हैरानी वाली बात यह है कि अंदर उसके पति को मारा जा रहा था और वो बाहर मजे में मुस्कुरा रही थी। पति के मरने के बाद जब उसका नंबर आया तो वो बड़े आराम से अंदर चली गई, जहां पर पायलट ने उसे भी मार डाला। अगले दिन ये न्यूज मॉरिसन के पास पहुंची तो उसने फिर से रिचर्ड को बुलाया। अब ये थोड़ी सीरियस स्टोरी बन चुकी है क्योंकि तीन दिनों में तीन अलग अलग जगहों पर उस पायलट ने चार लोगों को मार डाला। कैथरीन इस केस पर काफी अच्छा काम कर रही है, लेकिन अब रिचर्ड को भी इसमें इंटरेस्ट आ गया और यही तो मॉरिसन चाहता था। रिचर्ड ने ये केस वापस मांगा तो उसने कैथरीन से लेकर ये केस वापस रिचर्ड को सौंप दिया, जिससे कैथरीन काफी गुस्सा थी, पर वो कर भी क्या सकती है। अब रिचर्ड खुद अपना प्राइवेट प्लेन लेकर पहुंचा मेन में, जहां पर पहला कत्ल हुआ था क्लेयर बॉवी का, और मेन वही स्टेट है जिसमें पेट सेमेटेरी बेस्ड है। उस एयरफील्ड पर लैंड करते ही रिचर्ड मिला वहां के वर्कर एजरा से। क्लेयर इसका दोस्त था। वो बताता है कि क्लेयर जिस रात मरा, पायलट उससे एक रात पहले आ गया था। अपने ब्लैक प्लेन में वो आया था, लेकिन एजरा ने उसे बस दूर से देखा। फिर वो पायलट जाकर क्लेयर से मिला और उसके बाद क्या हुआ वो ये नहीं जानता क्योंकि ये चला गया था। लेकिन अगली सुबह जब ये वापस आया तो इसने देखा कि क्लेयर का बर्ताव पूरी तरह बदल चुका था। वो पायलट का प्लेन साफ कर रहा था, जबकि ये उसका काम नहीं था। एक और अजीब बात ये थी कि प्लेन के नीचे ढेर सारी मिट्टी पड़ी थी जिसके अंदर कीड़े भरे हुए थे। क्लेयर ने ही एजरा को उस पायलट का नाम बताया था और साथ में ये भी कि वो डेरी से आया। डेरी तो आपको पता ही होगा, पेनीवाइस वाला डेरी। अभी welcome to Derry भी आ रही है। खैर फिर रात में क्लेयर मारा गया था और पायलट बड़ी सफाई से उसका गला उखाड़ कर ले गया था। अब मेन सवाल यह है कि जब पूरा दिन प्लेन यहीं पर खड़ा था तो पायलट पूरे दिन कहां पर था, ये पता करना होगा। फिलहाल एजरा की फोटो लेकर रिचर्ड पहुंचा कब्रिस्तान में क्लेयर की कब्र की फोटो लेने। पर पहले उसने थोड़ी सेटिंग की। फ्रेश फूल हटाकर वहां पर सड़े हुए फूल रखे, फिर लात मार मार कर उसके टूमस्टोन को टेढ़ा कर दिया। और इससे भी कुछ ज्यादा करना था तो उसने अपनी उंगली पर कट लगाकर सारा खून उस पत्थर पे मल दिया। मसाला बिकता है, इसका बस नहीं चल रहा, वरना एक कब्र खोदकर लाश की फोटो ले ले। खैर पत्थर पर खून मलते ही उसे अजीब सा करंट लगा। हवा में उड़ रहे पायलट ने उसे फील कर लिया और थोड़ा फील तो रिचर्ड ने भी किया। उसी वक्त वहां पर आ गया केयरटेकर। उसने धमका कर रिचर्ड को भगा दिया, पर इतनी मेहनत की थी तो एक फोटो तो लेनी थी। फोटो लेकर वो पहुंचा मोटेल में, तभी विंडो पर उसे दिखाई दिया वो पायलट, जो कि जल्दी रूम के अंदर आ गया, लेकिन ये बस उसका सपना था, या फिर शायद नहीं, क्योंकि विंडो पर खून से लिखा हुआ था दूर रहो। रिचर्ड ने सोचा कि वही कब्रिस्तान का केयर टेकर होगा, डराकर भगाना चाहता है। इसी बीच कैथरीन ऑफिस में लगे रिचर्ड के फेमस कवर्स को देख रही थी। उसके मन में यही चल रहा था कि मैं भी कुछ बड़ा करूं। इधर अगले दिन रिचर्ड प्लेन से पहुंचा सेकंड एयरफील्ड पर, जहां पर बक मरा था। वहां से वो सीधा पहुंचा फ्यूनरल होम में, जहां पर बक की लाश थी। बक के फेस पर पंजों के निशान थे, लेकिन साथ ही उसके गले के दोनों साइड पर बड़े बड़े होल्स थे। आमतौर पर जब वैम्पायर्स खून पीते हैं तो एक साथ दो दांतों के निशान बनते हैं, वो भी छोटे से, लेकिन यहाँ तो कुछ अलग ही है। मोटल पर जाकर रिचर्ड ने ये सारी बात मॉरिसन को बता दी और उसने पायलट को नया नाम भी दे दिया, नाइट फ्लायर। मॉरिसन बोलता है कि सारी फोटोज वगैरह मुझे भेज दे, लेकिन रिचर्ड ने मना कर दिया क्योंकि ये ऐसे काम नहीं करता। ये एक साथ पूरी स्टोरी ब्रेक करेगा, वो भी तसल्ली से, जिसमें एक हफ्ता तो जाएगा। लेकिन मॉरिसन जानता है कि तब तक कोई और मैगजीन ये काम कर देगी, उसे काम जल्दी चाहिए, तो उसने कैथरीन को भी फिर से इस केस पर लगा दिया। इधर रिचर्ड तीसरे एयरफील्ड पर जा रहा था, लेकिन इस बार कार से, क्योंकि प्लेन्स की एंट्री अभी बंद है। अभी रास्ते में उसके पीछे पुलिस लग गई, पर असल में वो उसके पीछे नहीं थी बल्कि आगे जा रही थी, क्योंकि आगे एक बड़ा एक्सीडेंट हुआ पड़ा था जिसमें कई लोग मर चुके थे। लगे हाथ रिचर्ड ने वहां की भी फोटोज ले ली, लेकिन फोटो लेते लेते उसे एक विजन दिखा किसी आदमी का जिसके गले पर वही होस थे। इसके बाद लोकेशन के पास पहुंचकर वो एक गैस स्टेशन पर रुका और वहां के वर्कर से उसने ओल्ड कपल के बारे में थोड़ी जानकारी ली। वर्कर ने बताया कि जिस रात मर्डर हुआ था उसी दिन वो दोनों यहाँ पर आए थे। हस्बैंड तो काफी उदास और निराश लग रहा था, जबकि वाइफ एकदम खुश थी। और एक मेन बात वर्कर ने ये बताई कि वाइफ पार्लर जाकर तैयार होकर आई थी। ये सुनकर रिचर्ड उसी पार्लर में पहुंचा तो वहां की ओनर ने बताया कि वाइफ पूरी तरह प्यार में खोई हुई थी। ऐसा लग रहा था कि कोई उसे पसंद आ गया। उसने पूरा मेकओवर कराया था सिर्फ मरने के लिए। इससे हमें हिंट मिलता है कि शायद वो पायलट सच में एक वैम्पायर है जो कि अपने शिकार को हिप्नोटाइज करके अपना गुलाम बना लेता है। फिर रिचर्ड एक पुलिस वाले से जाकर मिला जो कि क्राइम सीन पर मौजूद था। उसने रिचर्ड को सब कुछ बता दिया कि जब वो घर में पहुंचे थे तो हस्बैंड का सर काट कर अलग रखा हुआ था, इसके बावजूद भी खून वहां पर ना के बराबर था और जो वाइफ थी वो आराम से अपने बेड पर मरी थी। उसकी बॉडी में खून का एक कतरा भी नहीं था, लेकिन अजीब बात यह है कि उसके आसपास खून का एक धब्बा तक नहीं था। इतनी सफाई से खून कौन कर सकता है? एक वैम्पायर। ये सारी जानकारी रिचर्ड निकलवा रहा है पैसे के दम पर, जो कि कैथरीन के लिए काफी मुश्किल होगा। खैर फिर फोटोज लेने वो खुद उनके घर पहुंचा और फोटोज लेकर जैसे ही वो बाहर निकला, घर के ऊपर उसे मिला एक अजीब सा शैतानी डॉग जो कि हमला करने के लिए रेडी था। रिचर्ड को कार तक जाना था, लेकिन पहले फोटो भी तो लेनी थी, पर यह मौका डॉग ने नहीं दिया। वो रिचर्ड के पीछे लग गया तो रिचर्ड जल्दी से भागकर कार में पहुंचा और डॉग उसके एकदम पीछे ही था, लेकिन कार में बैठा तो देखा कि डॉग बैठा था घर के ऊपर। कुछ समझ उसे आया नहीं, इसलिए वो तो जल्दी से बस निकल गया और उसके जाते ही डॉग गायब। लेकिन उसका ध्यान अब भी डॉग पर ही था, जिस चक्कर में वो सामने से आ रहे ट्रक से टकरा जाता, वो तो किस्मत से बच गया। फिर एक बार में जाकर उसने मॉरिसन के पास फोन किया, लेकिन मॉरिसन उसे चला रहा था।
साथ ही साथ वो कैथरीन से भी बात कर रहा था और मजे की बात यह है कि रिचर्ड और कैथरीन दोनों एक ही मोटल में रुके हैं। रिचर्ड बार में ड्रिंक कर रहा था तो किसी ने उसके पास ड्रिंक भेजी, वो भी खून जैसी लाल, और साथ में मैसेज था कि अब रुक जाओ। जिसने भेजी थी वो जा चुका था तो रिचर्ड समझ गया कि वो पायलट होगा। वो जल्दी से भागकर बाहर गया और पायलट को उसने पकड़ भी लिया, लेकिन वो कोई और था। पायलट तो अपना प्लेन लेकर उड़ान भर चुका। फिर रिचर्ड मोटल पर पहुंचा तो बाहर ही उसे कैथरीन मिल गई। उसने बता दिया कि मैं भी इस केस पर काम कर रही हूँ और ये सुनकर रिचर्ड को गुस्सा तो आया, लेकिन कैथरीन ने भी काफी जांच पड़ताल कर ली थी जो कि रिचर्ड भी नहीं कर पाया। तो रिचर्ड ने उसे ऑफर दिया कि मेरे साथ मिलकर काम करो, तुम्हारा भी नाम कवर पर आएगा। पहले तो कैथरीन ने सोचा पर बाद में वो मान गई। फिर दोनों ने साथ मिलकर उस प्लेन का पता लगाने की कोशिश की और आखिर में पता चल भी गया। प्लेन था विल्मिंगटन में। रिचर्ड ने कैथरीन को बोला कि जल्दी से जाकर अपना सामान पैक करो, हमें निकलना है। कैथरीन ने भी यही किया, लेकिन जब वो वापस रिचर्ड के रूम में आई तो रूम खाली था। रिचर्ड इसे धोखा देकर चला गया। अरे नहीं गया, बल्कि उसने कैथरीन को अलमारी में बंद कर दिया ताकि सारा श्रेय उसे मिले। स्टार रिपोर्टर है तो किसी और को श्रेय क्यों देगा। ऊपर से वो स्टोरी के साथ कुछ ज्यादा ही ऑब्सेस हो चुका है। डॉटी के बारे में जो इसने बताया था अब सेम वही इसके साथ हो रहा है, बस इसे पता नहीं चल रहा। फिर अपने प्लेन में वो पहुंचा विल्मिंगटन एयरफील्ड पर, जहां पर पहले से चीखों की आवाजें आ रही थी क्योंकि पायलट ने अपना काम शुरू कर दिया। पायलट रेडियो के थ्रू उसे वार्निंग देता है कि वापस चले जाओ, अब भी टाइम है, पर वो नहीं माना। वो लैंड कर गया और सामने ही उसे दिखा वो ब्लैक प्लेन। रिचर्ड ने उसकी फोटोज ली और उसके नीचे जो गंदी मिट्टी पड़ी थी उसकी भी। लगे हाथ वो प्लेन के अंदर भी चला गया और अंदर सिर्फ खून ही था। ऊपर नीचे जहां भी देखो बस खून ही खून, पुराना नया हर तरह का। वहां पर एक फोटो एल्बम भी थी जिसमें पायलट और उसकी वाइफ की फोटोज थी, वो भी काफी पुरानी। प्लेन के अंदर ढेर सारी मिट्टी भी पड़ी थी और साथ में थी रिचर्ड की मैगजीन्स। ऐसा कहा जाता है कि वैम्पायर जहां भी जाते हैं अपने ठिकाने की मिट्टी साथ लेकर जाते हैं, आमतौर पर कॉफिन में, पर शायद ये प्लेन ही उसका कॉफिन है। मतलब दिन में वो कहीं जाता नहीं बल्कि प्लेन के अंदर ही रहता है। रिचर्ड ने हर एक चीज की फोटो ली, फिर वो पहुंचा अंदर, लेकिन अंदर तो पूरा मैसेकर था, लाशों के ढेर थे। जितने भी लोग वहां पर वेट कर रहे थे उन सबको पायलट ने मार डाला, यहाँ तक कि पूरे स्टाफ को भी, बच्चे बूढ़े कोई नहीं बचा। रिचर्ड उन सब की फोटोज लेने लगा, तभी उसे वही आदमी दिखाई दिया जिसका इसे विजन आया था। पायलट ने उसे मारकर उसका क्रॉस उसके मुंह में डाला हुआ था। ये देखकर फाइनली रिचर्ड को डर लगा। अब उसे कोई डाउट नहीं बचा कि पायलट एक वैम्पायर है या नहीं। साथ ही वो ये भी समझ गया कि गॉड भी उसे नहीं बचा सकता। डर के मारे वो भागा, लेकिन खून पर फिसलकर गिर पड़ा। तब वो जल्दी से पहुंचा बाथरूम में, लेकिन किस्मत उसकी खराब थी कि पायलट भी वहीं पर था। मिरर में वैम्पायर्स दिखते नहीं, लेकिन जो खून वो उगल रहा था वो साफ साफ दिख रहा था। खून पीते हैं ये तो पता था, खून ही निकालते हैं ये आज पता चला। खैर जब वैम्पायर्स मिरर में देखते हैं तो मिरर टूट जाता है। तो ऐसे ही मिरर्स को तोड़ते हुए वो रिचर्ड के पीछे आकर खड़ा हो गया। रिचर्ड इतना बदनसीब कि इतने पास होकर भी उसे देख नहीं सकता, क्योंकि मिरर में वो दिख नहीं रहा और अगर पीछे मुड़ा तो मरेगा। पायलट उसे बस ये बोल रहा था कि अपना कैमरा निकाल। डर के मारे उसने निकाल दिया तो पायलट ने उसकी फिल्म निकाल ली।
यानी कि अब रिचर्ड के पास कोई स्टोरी नहीं बची। अब यहाँ पर उस वैम्पायर के हाथ और हल्का सा फेस भी हम देख पाए। उसने रिचर्ड को प्यार भरी वार्निंग देकर छोड़ दिया कि आज के बाद मेरा पीछा मत करना। पर रिचर्ड ठहरा स्टार रिपोर्टर। उसने पीछे जाकर वैम्पायर को रोक लिया तो फाइनली वैम्पायर ने अपना फेस रिवील किया जो काफी भयानक था। और अब जाकर हमें समझ आया कि बॉडीज के गले पर इतने बड़े होल्स क्यों थे, क्योंकि इसके दांत ही ऐसे हैं। और कहना पड़ेगा वैम्पायर का डिजाइन इंप्रेसिव है। उसने खुद ही अपनी कलाई काटी और फिर जबरदस्ती अपना खून रिचर्ड को पिला दिया, जिसके बाद रिचर्ड की दुनिया पलट गई। वो एक पैरेलल दुनिया में आ चुका था, शायद हेल में, जहां पर सारे मरे हुए लोग जिंदा होकर उसी की तरफ बढ़ रहे थे, like zombies but with vampire look. उन ज़ॉम्बीज में से एक थी डॉटी, जिसका सर ही फट गया। एक के हाथ में तो उसका बच्चा भी था और एक तो अपनी आंखों से फोटोज ले रहा था। जब रिचर्ड पूरी तरह उनसे घिर गया तो उसने कुल्हाड़ी उठाई और एक एक करके उन्हें चीरना शुरू किया, जबकि असल में वो चीर रहा था डेड बॉडीज को। तभी पुलिस आई तो रिचर्ड अपने आप उन सब का कातिल साबित हो गया। पुलिस के पीछे आई कैथरीन, उसे देखकर रिचर्ड उसे भी मारने के लिए दौड़ा तो पुलिस वालों ने गोलियों से उसे भून डाला। हालांकि कैथरीन जानती थी कि किलर कोई और है, रिचर्ड बेचारा ऐसे ही मारा गया। जाते जाते वैम्पायर कैथरीन को ही देख रहा था और कैथरीन के सामने ही वो प्लेन लेकर उड़ गया। अब कैथरीन का काम तो यही कहता है कि रिचर्ड को इंसाफ दिला, लेकिन सही टाइम पर उसे रिचर्ड की एडवाइस याद आ गई, never believe what you publish and never publish what you believe. तो कैथरीन ने रिचर्ड को ही नाइट फ्लायर बना दिया, जिसके बाद कवर में उसका नाम भी आया और साथ में फोटो भी। रिचर्ड इसे हराने में लगा था, फिर भी ये जीत गई और इसी के साथ ये मूवी हुई खत्म। मूवी वैसे तो काफी सिंपल थी, लेकिन इसकी एंडिंग ने सब कुछ बदल दिया। एंड ऐसा होगा ये तो हमने सोचा ही नहीं था। वैम्पायर पहले से रिचर्ड को वार्न कर रहा था कि दूर रह, लेकिन वो माना नहीं, तो आखिर में श्राप का थोड़ा सा टेस्ट उसे भी चखना पड़ा। यानी वैम्पायर जो रातों में भटकता है ये कोई मजे के लिए नहीं, बल्कि ये उसका श्राप है। पहले तो उसकी भी एक अच्छी हैप्पी लाइफ थी, बाद में कुछ ऐसा हुआ होगा जिसके चलते वो वैम्पायर बना और अब उसके लिए बचा है बस भटकना और अकेलापन। पर आप स्टीफन किंग की वाइल्ड फैंटेसी देखो, वैसे तो वैम्पायर्स खुद हवा में उड़ते हैं, लेकिन इस फिल्म में वैम्पायर एक प्लेन में उड़ रहा था। कायदे से पहले लैंडिंग करता फिर जाकर शिकार करता, मतलब इमेजिनेशन की भी हद है। इसी एक आइडिया की वजह से इस मूवी की एक अलग ही वाइब है। अंधेरी रात, कड़कती बिजली और उसमें लैंडिंग करता वैम्पायर का ब्लैक प्लेन, अमेजिंग। ऊपर से वैम्पायर का जो लुक था वो भी रेगुलर नहीं था, उसने भी इम्पैक्ट छोड़ा। जो मूवी टिपिकल वैम्पायर्स वाला स्टीरियोटाइप नहीं मानती वो मुझे सबसे ज्यादा पसंद आती है। बाकी रिचर्ड की जो बातें थी वो कैथरीन के काम आ ही गई। अगर वो अपनी ही बातों पर थोड़ा गौर कर लेता तो शायद बच जाता। तो चलिए अब बात करते हैं इंटरेस्टिंग Facts के बारे में। इसका बजट था एक मिलियन डॉलर्स और कमाई इसने एक लाख पच्चीस हजार तीन सौ सत्तानवे डॉलर्स, क्योंकि ये पहले टीवी पर रिलीज हुई थी, फिर काफी बाद में जाकर थिएटर्स में लगी। हालांकि बनाई गई थी थिएटर्स के लिए, लेकिन मजबूरी में एचबीओ पर डालनी पड़ी। बल्कि 1997 में आई ये इकलौती स्टीफन किंग मूवी थी जो थिएटर के लिए बनी थी, बाकी जो तीन थी वो टीवी के लिए बनी थी, द शाइनिंग, क्विकसिल्वर हाईवे और ट्रक्स। यानी कि 1997 में स्टीफन किंग की सारी मूवीज टीवी पर रिलीज हुई थी। रिचर्ड डीज जो इस मूवी का मेन कैरेक्टर है वो आपको द डेड जोन नॉवल में भी मिल जाएगा, उसमें भी वो एक रिपोर्टर है, यानी कि यही बंदा है। मिगल फेरर दो और स्टीफन किंग मूवीज में काम कर चुके हैं, द स्टैंड और द शाइनिंग, जो कि सेम साल में आई थी। एक इंटरव्यू के दौरान मिगल की मां रोजमेरी क्लूनी ने बताया था कि उनके नेफ्यू जॉर्ज क्लूनी यानी कि मिगल के कजन भी इस मूवी में देखने को मिलेंगे, लेकिन जब मूवी आई तो उनका कोई रोल इसमें नहीं था। मूवी को शूट करने के लिए मार्क पाविया को 30 दिन का टाइम दिया गया था और मार्क ने 29 दिन में ही पूरी कर दी। हालांकि एक दिन के लिए शूटिंग रोकनी पड़ी थी बर्था हरिकेन की वजह से। मार्क चाहते थे कि इसमें स्टीफन किंग का भी कैमियो हो, लेकिन वो अपने बुक टूर में बिजी थे इसलिए ये हो नहीं पाया, वरना उनका कैमियो होता एज मार्क डायरेक्टर। मार्क और स्टीफन किंग ने मिलकर इसके सीक्वल की कहानी भी तैयार की थी जिसका नाम था फियर ऑफ फ्लाइंग। उसमें हम कैथरीन की आगे की जांच पड़ताल देख पाते जो वो करती नाइट फ्लायर के बारे में, और साथ में वैम्पायर का ओरिजिन भी जान पाते, लेकिन वो सीक्वल बन नहीं पाया क्योंकि कोई भी पैसे लगाने को तैयार नहीं था। ये मूवी चली नहीं थी इसलिए सीक्वल की तरफ कोई चला नहीं। ऊपर से मार्क और स्टीफन किंग 10 मिलियन डॉलर्स का बजट मांग रहे थे जो कि इम्पॉसिबल था। फ्लॉप मूवी के बाद ये थोड़ी मिलेगा। ये कैथरीन यानी कि जूली एंड्सविल की पहली फिल्म थी और एक लौती भी आप कह सकते हो, क्योंकि इसके अलावा उनका बस एक माइनर सा रोल है इन एंड आउट में, जो कि सेम साल में रिलीज हुई थी। बार के अंदर जब रिचर्ड कैथरीन से बात कर रहा था तब वो एक वाक्य बताता है जिसमें किसी टीचर ने 5 साल के बच्चों को मार डाला था क्योंकि टीचर को लग रहा था कि बच्चे उसे मारने की प्लानिंग कर रहे हैं। ये भी स्टीफन किंग की एक शॉर्ट स्टोरी है नाइटमेयर्स एंड ड्रीमस्केप्स के अंदर। नाइट फ्लायर भी उसी के अंदर आपको मिल जाएगी। ऑफिस के अंदर जो मर्डर फोटोज लगी हुई थी वो सारी रियल थी, असली क्राइम सीन से ली हुई फोटोज थी। जब कैथरीन रिचर्ड के फेमस कवर्स को देख रही थी तो उन सब के अंदर भी स्टीफन किंग स्टोरीज के रेफरेंस थे। Strawberry Spring, the Breathing Method, Children of the Corn, Needful Things, the Lawn Mower Man और थिनर। मूवी के इफेक्ट्स दिए के एन बी ग्रुप ने यानी कि ग्रेग निकोटेरो, हावर्ड बर्जर और रॉबर्ट कर्समैन ने, तो भी इतने खतरनाक थे। माइकल मॉस जिन्होंने वैम्पायर का रोल किया, उन्होंने सोचा था कि एक हैंडसम वैम्पायर का रोल होगा, लेकिन बाद में जाकर पता चला कि पूरे टाइम फुल मेकअप में रहना होगा। एरन माइकल लेसी ने वैम्पायर के रोल के लिए स्क्रीन टेस्ट दिया था। तो ये थे कुछ अनसुने फैक्ट्स। आई होप आपको पसंद आए। वीडियो और एफर्ट पसंद आए तो एक लाइक जरूर करना और कमेंट करके बताओ कि ये वैम्पायर आइडिया आपको कैसा लगा। क्या आप इस मूवी के बारे में पहले से जानते थे? कमेंट करके जरूर बताना। बाकी ऐसी और यूनिक वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लो ताकि नोटिफिकेशन ठीक से आपके फोन में लैंड कर जाए। और ज्यादा कनेक्टेड रहने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, वहां आपको बहुत कुछ जानने के लिए मिल जाएगा और साथ ही बाकी जगहों पर भी जिनके लिंक्स आपको मिल जाएंगे नीचे। तो मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए सबको बाय।